Hello everyone, welcome to electrical dose. दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे Electrical Dose के इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पे। बहुत सारे कैंडिडेट्स का इस पे डाउट है। दोस्तों आप सभी लोग जानते हैं कि अभी PGCIL में वैकेंसी आई हुई है, ठीक है। PGCIL में बेसिकली वैकेंसी आई हुई है, तो ये बहुत खुशी की बात है। लेकिन क्या है कि इस बार जो वैकेंसी आई हुई है वो PGCIL की एक hundred percent on company PSEL की वैकेंसी है, ठीक है। PGCIL services की वैकेंसी है और इसमें थोड़ा पोस्ट का नाम भी चेंज कर दिया है। क्या नाम पोस्ट का कर दिया है? डिप्लोमा सुपरवाइजर पोस्ट कर दिया है, ठीक है। अब बहुत डाउट है, बहुत सारे क्वेश्चंस हैं कि ट्रेनिंग होगी कि नहीं होगी, ग्रेड पे लेवल क्या होगा, DT की वैकेंसी आएगी कि नहीं आएगी, जॉब लोकेशन क्या होगा, परसेंटेज क्या होना चाहिए डिप्लोमा में, Lateral Entry वाले अलाउड है कि नहीं है, हायर क्वालिफिकेशन में सेकेंड ईयर का हूँ मैं, थर्ड ईयर का हूँ मैं, फर्स्ट ईयर का हूँ मैं, मैं क्या फिल कर सकता हूँ कि नहीं फिल कर सकता हूँ। देखिए इतने सारे जो डाउट्स हैं मैंने सब कमेंट सेक्शन में और जो आप लोगों ने टेलीग्राम पे, इंस्टाग्राम के थ्रू मैसेज के द्वारा जो फीडबैक दिया है मुझे, वो सारी चीज़ें ली है, ठीक है। तो आप सभी लोग को अगर ये सारे डाउट हैं तो आप ये वीडियो को कंटिन्यू करिए, वीडियो को आराम से देखिए, कोई जल्दीबाजी की बात नहीं है, क्योंकि आप जिस डिपार्टमेंट में फॉर्म भरने जा रहे हैं उस डिपार्टमेंट के बारे में एटलीस्ट आपको पता होना चाहिए और इतना समय होना चाहिए आपके पास, पाँच छः मिनट होना चाहिए, ये जो इंपॉर्टेंट चीज़ है उसे सुन सकें। क्योंकि बहुत सारे लोग, देखिए मैं बहुत कम मिनट की वीडियो बनाता हूँ, आप सभी लोग जानते हैं, जो लोग मेरे साथ जुड़े हुए हैं दो तीन मिनट मेरा, मेरा मैक्स एवरेज मिनट है वीडियोज़ का। लेकिन कभी-कभी कोशिश करनी पड़ जाती है दोस्तों कि आपको सभी चीज़ों को डिलीवर करने के लिए थोड़ा सा टाइम लगना चाहिए, क्योंकि अगर मैं अभी जल्दीबाजी करूँगा तो बहुत सारे कैंडिडेट डाउटफुल में हो जाएंगे, ठीक है। देखिए उससे पहले आपको बता दूं कि पावर ग्रिड की एक टेस्ट सीरीज चल रही है हमारे एप्लीकेशन पर, Electrical Dose पर, इसे आप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें बाईस टेक्निकल सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट वाइज टेस्ट है बाईस, ठीक है, जिसमें दो दो टेस्ट फ्री भी है, पाँच फुल लेंथ है, पाँच फुल लेंथ है, ठीक है, इसमें एक फ्री है। इसे आप दे सकते हैं, इसे ज्वाइन कर सकते हैं। इसका प्राइस की बात कर लेते हैं तो सेवेंटी फाइव रुपीज़ इसका सिर्फ प्राइस है, ठीक है। आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें कंट्रोल सिस्टम, कम्युनिकेशन, सारी चीज़ें ऐड ऑन है, ठीक है। बहुत बेहतरीन टेस्ट सीरीज है पावर ग्रिड के लेवल की, इसे आप ज्वाइन कर सकते हैं। जो कैंडिडेट्स इंटरेस्टेड है वो जरूर ज्वाइन करें, ठीक है। चलिए इन सब चीज़ों से इतर अब जिनको ज्वाइन करना है वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अप्लाई करने का लिंक, वहाँ से ऐप को डाउनलोड करने का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से अप्लाई कर लीजिए। देखिए बहुत सारे लोग अभी एक बेसिक स्ट्रक्चर में ही बड़े फंसे हुए हैं कि भाई डिप्लोमा Traniee Supervisor और जेई, ठीक है, क्या है। तो बहुत सारे लोगों को मैं देखता हूँ कि वो मुझे समझाने लगते हैं कमेंट सेक्शन में, नहीं सर ये सुपरवाइज़र की वैकेंसी है, नहीं सर ये जेई की वैकेंसी है। भाई देखो मैं आपको बताता हूँ, एक एग्जीक्यूटिव कैडर होता है, एक नॉन एग्जीक्यूटिव कैडर होता है। नॉन एग्जीक्यूटिव कैडर में सुपरवाइज़र कैटेगरी की पोस्ट होती है और एक टेक्नीशियन कैटेगरी की पोस्ट होती है, ठीक है। टेक्नीशियन आप समझिए आईटीआई कैंडिडेट टेक्नीशियन कैटेगरी में आते हैं। सुपरवाइज़र की जो पोस्ट होती है इसमें आप चाहे इनको जेई कह लो, चाहे डी, चाहे डिप्लोमा सुपरवाइज़र कह लो, चाहे जो कह लो, ये सुपरवाइज़र एक कैडर है, ठीक है। और डिप्लोमा वाले सुपरवाइज़र कैडर में आते हैं। अब कहीं इन पे जूनियर इंजीनियर बोलते हैं, कहीं पे कुछ अलग नाम दिया जाता है, लेकिन वो सुपरवाइज़र कैडर में अंतर्गत आते हैं, ठीक है। अब डिप्लोमा Traniee Supervisor जेई सब सेम है। सुपरवाइज़र बेसिकली एक कैडर। आप रेलवे में ज्वाइन करोगे एज अ जेई पोस्ट तो आप देखोगे ना सुपरवाइज़र कैटेगरी की पोस्ट आती है। तो सुपरवाइज़र एक कैटेगरी है, एक कैडर है, ठीक है। डाउट नहीं होने का इन सब चीज़ों में, जो बेसिक चीज़ें एटलीस्ट जिसकी तैयारी कर रहे हो उसके बारे में पता होना चाहिए आपको। पता चले कोई जेई को सुपरवाइज़र बोल दिया तो आप बुरा मान गए, ठीक है। सुपरवाइज़र एक कैडर है। चलिए अब बात कर लेते हैं कि भाई ट्रेनिंग, डिप्लोमा ट्रेनिंग, जो डिप्लोमा ट्रेनिंग की पोस्ट होती है दोस्तों पावर ग्रिड में, जो सीधे पावर ग्रिड में आती है, उसमें वन ईयर की ट्रेनिंग होती है, ठीक है। वन ईयर की, इसमें आपका फिक्स्ड रेमुनरेशन ट्वेंटी सेवन के मिलता है आप सभी लोग को, ठीक है। और जब आप ट्रेनिंग कंप्लीट करते हो, ध्यान दीजिएगा दोस्तों, बहुत बढ़िया बात बता रहा हूँ, ये मैं बात कर रहा हूँ डिप्लोमा ट्रेनिंग की, ठीक है। डिप्लोमा ट्रेनिंग जो कि पावर ग्रिड में आती है, ठीक है। इसमें जब एक साल की ट्रेनिंग होती है और आप 27, आपको पहले साल 27 के का फिक्स पे मिलता है। इसके बाद जब आप ज्वाइन करते हो तो एस वन ग्रेड में, ठीक है, सुपरवाइजर लेवल में एस वन में आप पच्चीस हज़ार बेसिक पर ज्वाइन करते हो, क्या पावर ग्रिड PGCIL join करते हो एस वन लेवल पे, ठीक है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों, देखिए अब हम बात करते हैं कि भाई ये बात हो गई डिप्लोमा ट्रेनिंग की। अब जो वैकेंसी आई हुई है वो कौन सी है? वो वैकेंसी है Traniee Supervisor. बड़ा फ़ायदा है इस वैकेंसी में, जो इस वीडियो को देखेगा वो इसके लिए जान लड़ा देगा, ठीक है। Traniee Supervisor की वैकेंसी, इसमें भी वन ईयर का आपका ट्रेनिंग होता है, लेकिन इसमें क्या है, इसमें वन ईयर की ट्रेनिंग में आपको पूरा, मतलब आपको बेसिक पे, आईडीए, एचआरए, ठीक है, इसके बाद जो भी जो भी अलाउंसेज होते हैं सारे आपको एज अ ट्रेनी भी मिलेंगे, कोई टेंशन की बात नहीं, सारी चीज़ें मिलेंगी। तो आपकी सैलरी वही चालीस पैंतालीस हज़ार के आसपास पहुंचेगी, ठीक है। इसमें ट्रेनिंग के टाइम में ही, Traniee Supervisor में ट्रेनिंग के टाइम में फुल सैलरी आपको पीएससीएल देगा, ठीक है। अब जैसे ही आपकी ट्रेनिंग कंप्लीट होगी तो आपको क्या होगा भाई, आप ज्वाइन करोगे एस नॉट लेवल पे, ठीक है, एस जीरो लेवल पे आप ज्वाइन करोगे पावर ग्रिड। और यहाँ पर जो जो आपका बेसिक रहने वाला है वो चौबीस हज़ार रहने वाला है, ठीक है। कहने का मतलब है जब आप Traniee Supervisor पे ज्वाइन करते हो तो आपका बेसिक एस वन पे होता है और एस नौ, एस जीरो पर आपका चौबीस हज़ार बेसिक होता है, ठीक है। सुपरवाइजर कैडर में S G, S zero, S one, S two कुछ इस तरह का ग्राफ होता है। इससे नीचे का होता है वर्कमैन कैटेगरी का, ठीक है, डब्लू, ठीक है, W one, W two, three से। तो चलिए उसके बारे में नहीं बात करेंगे।
तो आपका ये डिफरेंस आपको समझ गया होगा कि भाई जब आप ट्रेनिंग के बाद ज्वाइन करोगे पावर ग्रिड, तो अगर आप डिप्लोमा ट्रेनिंग से ज्वाइन कर रहे हो तो आपका बेसिक पच्चीस हज़ार होगा, और अगर आप सुपरवाइजर ट्रेनिंग से जॉब ज्वाइन कर रहे हो तो आपका बेसिक जो है चौबीस हज़ार होगा, ठीक है। ये डिफरेंस हुआ, बाकी सब कुछ सेम है। आप as a JE, as a junior engineer दोनों पोस्टों में काम करोगे, ठीक है। सुपरवाइजर कैटेगरी की दोनों ही पोस्टें हैं। ग्रेड बेसिक पे जो इसका है, बेसिक पे है वो डिफरेंट है, ठीक है। अब चलिए बात कर लेते हैं इसमें कि लोकेशन, जॉब लोकेशन। भाई देखो इसमें कोई फिक्स जॉब लोकेशन दी नहीं है और ये वैकेंसी फर्स्ट टाइम आई हुई है, ठीक है। फर्स्ट टाइम ये वैकेंसी आई हुई है, तो इसमें मान के चलो कि आपको ऑल ओवर इंडिया भी जॉब करना पड़ सकता है, ठीक है। जहां आपको लोकेशन मिलेगी उस हिसाब से करना पड़ेगा। ये आपको ज्वाइनिंग के टाइम क्लियर होगा, क्योंकि ये इसमें कोई Region Wise तो दिया नहीं है। तो टोटल सत्रह सत्तर वैकेंसियों में आपको जहाँ जहाँ प्रोडक्ट्स वगैरह पी एस सी एल के रहेंगे वहाँ वहाँ आपको ज्वाइन करना पड़ सकता है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं कि भाई परसेंटेज डिप्लोमा में, देखिए फुल नोटिफिकेशन जो वीडियो देखा होगा वो सब चीज़ों से कोई दिक्कत नहीं होगी, लेकिन फुल नोटिफिकेशन जिन्होंने ध्यान से नहीं देखा होगा, जो फटाफट कमेंट सेक्शन में आ जाते हैं, उनके लिए थोड़ी सी दिक्कत होती है। देखिए परसेंटेज आपका, अगर आप ध्यान दीजिएगा, U R, O B C, E W S, इन तीन कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, तो आपका सत्तर परसेंट से अगर आप पॉइंट जीरो वन भी कम है, जीरो जीरो वन भी कम है, तो आप फॉर्म को फिलअप नहीं कर सकते हो, ठीक है। ध्यान दीजिएगा मिनिमम सेवेंटी परसेंट रिक्वायर है you R, O B C और ई डब्ल्यू एस के लिए। S C S T, P W D category, ex serviceman, इन सभी के लिए सिर्फ पासिंग मार्क रिक्वायर्ड है, ठीक है। आप पास हो डिप्लोमा में चाहे कितने भी परसेंटेज से, आप एलिजिबल हो। तो मुझे लगता है ये चीज़ बिल्कुल क्लियर हो गई होगी, ठीक है। अब बात करते हैं Lateral Entry वाले एलिजिबल हैं कि नहीं है। भाई हंड्रेड परसेंट Lateral Entry वाले एलिजिबल हैं, दबा के फॉर्म भरो Lateral Entry वालों, सिलेक्शन लो, कोई दिक्कत नहीं होगी आपके किसी भी वेरिफिकेशन में कोई दिक्कत नहीं होगी, मैं लिख के दे रहा हूँ, ठीक है। चलो Lateral Entry वाले भी खुश। और भाई अब आ जाते हैं हायर क्वालिफिकेशन वालों का अलग दर्द है। देखो भाई हायर क्वालिफिकेशन पे आ जाते हैं। देखो भाई हायर क्वालिफिकेशन वालों, पहली चीज़ तो बिल्कुल क्लियर है कि डिप्लोमा करने के बाद अगर आपका बीटेक कंप्लीट है, पूरा कंप्लीट है, आपके पास डिग्री है पूरी कंप्लीट, तीन साल का बी मतलब Lateral Entry से अगर आपने बीटेक किया होगा तीन साल का कंप्लीट है, तो एज पर नोटिफिकेशन आप बिल्कुल भी as per rule, as per legal rule आप बिल्कुल भी एलिजिबल नहीं हो। आप किसी भी स्टेज में रहोगे नौकरी को, अगर डिपार्टमेंट को पता चलता है तो आपको वो निकाल देगा, ठीक है। अब क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता ये तो बात की बात है, ठीक है। ये आप पे डिपेंड करता है कि आप कितना रिस्क वाले डिसीजन ले सकते हो, ठीक है। इंस्टाग्राम पे मैसेज करो, चीज़ें वहाँ पे पता चल जाएंगी, ठीक है। चलो अब बात कर लेते हैं भाई जो बीटेक के फर्स्ट ईयर में है, मतलब सेकंड ईयर में है, थर्ड ईयर में है, फोर्थ ईयर, मतलब बेसिकली जिनका कंप्लीट नहीं हुआ है। भाई आपका कंप्लीट नहीं हुआ, आप डिग्री धारक नहीं हो, आप फॉर्म भरो भाई, फॉर्म भरो, कोई दिक्कत नहीं है, फॉर्म फिल करो, बढ़िया फॉर्म भरो, नौकरी लो, बीटेक छोड़ दो, ठीक है। अगर आपको इंटरेस्ट है नौकरी में छोड़ दो, कोई दिक्कत नहीं है, फॉर्म भरने में कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। पावर ग्रिड को डिग्री चाहिए, अगर आपका डिग्री है कंप्लीट, आप फर्स्ट सेकेंड ईयर में रहो, क्या दिक्कत है। पावर ग्रिड जान भी जाएगा कि हाँ भाई मैंने सेकंड ईयर में कर रहा था, मैंने छोड़ दिया, बीटेक मेरी कंप्लीट ही नहीं है, मैंने छोड़ दिया, मैं सिर्फ डिप्लोमा धारक हूँ, सिर्फ डिप्लोमा होल्डर हूँ, तो मैंने ज्वाइन कर लिया, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। आप आराम से ज्वाइन करो। ये बहुत बेसिक बेसिक चीज़ें हैं जो हर वीडियोज़ में नहीं मिलती, सारी चीज़ें बकवास मिलती है। तो ये चीज़ें आपको लगता है, मुझे लगता है क्लियर हुई होगी दोस्तों, ठीक है। अब मुझे लगता है कि एक सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक बचा हुआ है, DT की वैकेंसी, डिप्लोमा ट्रेनिंग की वैकेंसी, वो बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। थोड़ा सा मैं जगह खाली करता हूँ DT के लिए। तो DT की जो जगह है वो आई नहीं है या आएगी या क्या होगा, इस पर बहुत डाउट है। देखो भाई DT वालों, डिप्लोमा ट्रेनिंग की वैकेंसी का क्या होगा, Region Wise Vacancy है, लिख के दे रहा हूँ, हंड्रेड परसेंट डिप्लोमा ट्रेनिंग की अलग से वैकेंसी आएगी और बहुत जल्दी आएगी, ठीक है। मैं एग्जैक्ट एग्जैक्ट ये बता पाना कि हाँ भाई इसी मंथ आ जाएगी, अगले मंथ आ जाएगी, ये बिल्कुल भी संभव नहीं है, लेकिन मैं आपको लिख के दे रहा हूँ by the end of this year vacancy hundred percent संभावित है, ठीक है। वैकेंट पोस्टें भी हैं और करीब अप्रॉक्सीमेटली बात कर लेते हैं चार सौ वैकेंसी है। अब इसमें भाई सौ पचास कम रहे तो एकदम टूट मत पड़ जाना मेरे ऊपर कि भाई सर आपने चार सौ बोला था, ढाई सौ आ गई, तीन सौ आ गई, चार सौ आ गई। भाई मैं पावर ग्रिड नहीं हूँ, मैं यूपीसीएल नहीं हूँ, जो मुझे इन्फॉर्मेशन मिलती है जेन्युइन वो मैं आप सभी लोगों के साथ शेयर करता हूँ। बहुत सारी पोस्टें वैकेंट हैं, डिप्लोमा ट्रेनिंग की बहुत पोस्टें वैकेंट है पावर ग्रिड में, इतने सारे प्रोजेक्ट्स हैं ट्रांसमिशन वगैरह के पावर ग्रिड के कि चार सौ क्या पाँच सौ छः सौ भी कम पड़ जाएंगी, लेकिन ठीक है साढ़े तीन सौ से चार सौ उम्मीद है पावर ग्रिड की, तो टेंशन लेना नहीं है आपको। डिप्लोमा ट्रेनिंग की वैकेंसी अलग आई, ये तो PSCL आपको ऊपर वाले ने एक वरदान दिया है कि भाई पावर ग्रिड में आते ही स्टाइपेंड मत लो, तुरंत फुल सैलरी लो और काम करो, ये एक वरदान है PSCL, ठीक है। N F L, P S C L, D V C, ये सारी चीज़ आपको वरदान के तौर पे मिली है। कौन कितना फ़ायदा उठाता है वो देखने वाली बात रहेगी। अब देखो यूपीपीसीएल के चक्कर में बहुत सारे लोग परेशान हैं, दिन भर रो रहे हैं, परेशान हैं। मैं समझता हूँ उन लोगों का दर्द जो बचपन से डिप्लोमा करते वक्त ही ये सोच के रहे होंगे कि नहीं मुझे यूपीसीएल में जॉब करनी है, लेकिन यार घर को अगर फीड करना है ना अपने आप को, तो ये N F L, P S C L, D V C, power grid और ये सब की नौकरियाँ बुरी नहीं है, आप ज्वाइन कर सकते हो। इन्हें बहुत अच्छी नौकरियाँ हैं, बहुत अच्छे लेवल की नौकरियाँ हैं। आप इतनी एनर्जी जो वेस्ट कर रहे हो अपनी, वो वेस्ट मत करो, ठीक है। बहुत सारे कैंपेन्स हमने रन किए, बहुत सारी चीज़ें की, ठीक है।
देखो रिजल्ट जो है ना, मैनेजमेंट बहुत हावी हो चुका है, तो बहुत ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, इसके बारे में बहुत नहीं बात करूँगा। अब आप सिर्फ अपनी तैयारी करो, ठीक है। जो भी आपको मौका मिल रहा है, जो मौका मिल रहा है उसके लिए बेहतर तरीके से लग जाओ। हाँ, पावर ग्रिड की टेस्ट सीरीज मैंने आपको बता भी दिया, उसे आप ज्वाइन कर सकते हो। डीवीसी की टेस्ट सीरीज चल रही है, उसे ज्वाइन कर सकते हो, बहुत बढ़िया मौका है। पावर ग्रिड की टेस्ट सीरीज ज्वाइन करिए, डीवीसी की टेस्ट सीरीज ज्वाइन की प्रैक्टिस करिए दबा के, और अभी से करिए। दिसंबर लास्ट या जनवरी फर्स्ट वीक में पावर ग्रिड एक्सपेक्टेड है, ठीक है। और इधर बिहार की भी वैकेंसी है, बिहार वालों की भी वैकेंसी है, प्रीवियस ईयर पेपर वगैरह चले जा रहे हैं। अभी कल मैडम ने चैनल पे प्रीवियस ईयर पेपर में पूरा एनालिसिस कर दिया, इतना ज़बरदस्त एनालिसिस किया, कितने क्वेश्चन कितने आएंगे, बहुत बढ़िया एनालिसिस किया मैडम ने, तो उसे जाके करो, बेहतरीन तरीका है, बहुत बढ़िया एनालिसिस हुआ, उसे जाके देखो। होपफुली दोस्तों आप सभी लोग के लिए वीडियो इंपॉर्टेंट साबित हुई होगी। वीडियो को पसंद आने पर इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर दो यार, क्योंकि देखो यार बहुत मेहनत करके सारी एनालिसिस लाता हूँ, सारे क्वेरीज आपकी सॉल्व करता हूँ, तो आप लोग का भी ये फ़र्ज़ बनता है कि भाई शेयर करो, सब्सक्राइब करो। इतने पैसे नहीं मिलते, बस एक ये सब्सक्राइब ही एक ऐसा मोटिवेशन है जिससे हमें ये पता चलता है कि हमारी वीडियोस कहाँ तक पहुँची और कितने लोग हमसे जुड़ रहे हैं। इस तरह कुछ मोटिवेशन नहीं है, जिस दिन बोलोगे यूट्यूब की सारी अर्निंग दिखा दूंगा मैं, ठीक है। तो चलो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। Thanks for watching this video, see you next time.